उम्शान्ती, 27 नवंबर 2023, मीठे प्यारे बाबा के आज के मदुर महावाक्य, आज की मुली के कुछ मुख्य पॉइंट्स, आज पाबा हमी समझाते की हम बच्चों को शरीर निर्वा अर्थ कर्म करते भी बाब को याद करना है, श्रीमत में अपना कल्यान समझ चलते रहना है, मन मत नहीं चलानी है, ट्रस्टी होकर रहना है, कभी भी संशे बुद्धी बन पढ़ाई को नहीं चोड़ना है, मनुष्यों को हीरे चैसा बनाने की रूहानी सर्विस करनी है अपनी संकल्ब शक्ति और बानी की शक्ति को यथार्थ और समर्थ रीती से कारे में लगाना है आज की मुली में मातेश्वरी जी के भी मधुर माहवाक्य हैं जिनमें वे समझाती की मन की शांती का कारन है कर्म बंधन और शांती का आधार है कर्मा तीत अवस्था तो चलिए सुनते हैं आज की मीथी प्यारी मुली उमशांती बावा कहते मीठे बच्चे, दिन में शरीर निर्वा अर्थ कर्म करो रात में बैठ ज्यान का सिम्रन करो, बाप को याद करो, बुद्धी में स्वधर्शन चक्र फिराओ, तो नशाद चड़ेगा। प्रश्न माया किन बच्चों को याद में पैठने ही नहीं देती है। उत्तर जिनकी बुद्धी किसी न किसी में फसी हुई रहती है। जिनकी बुद्धी को ताला लगा हुआ है। पढ़ाई अच्छी रीदी नहीं पढ़ते हैं। माया उन्हें याद में पैठने नहीं देती। वे मनमनाभव रह नहीं सकते। फिर सर्विस के लिए भी उनकी बुद्धी चलती नहीं। श्रीमत पर न चलने के कारण नाम बदनाम करते हैं। धोखा देते हैं तो सजाएं भी खानी पड़ती हैं। गीत तुम्हारे बोलाने को जी चाहता है। उम शान्ती। बच्चों ने गीत सुना। कौट फादर को ही बुलाते हैं, श्री कृष्ण को नहीं। बाप को कहेंगे आओ, फिर से तंसपूरी के बदले कृष्णपूरी बनाओ। कृष्णपूरी को तो स्वर्ग कहा जाता है, ये कोई भी जानते नहीं। क्योंकि श्री कृष्ण को द्वापड में ले गए हैं। ये सब भूलें शास्त्रों से हुई हैं। अभी बाप यतार्त बात समझाते हैं। वास्तव में सारी दुनिया का बड़ा गौड फादर है। सबको उस एक गौड को ही याद करना है। भल मनुश्य, क्राइस्ट, बुद्ध, अत्वा, देवताओं आदी को याद करते हैं। हर एक धर्मवाले अपने धर्मस्थापक को याद करते हैं। याद करना शुरू हुआ है द्वापर से। भारत में काया हुआ भी है, दुख में सिमर्न सब करें, सुख में करें न कोई। बात में ही याद करने की प्रस्म पड़ती है, क्योंकि दुख है। पहले-पहले भारत वासियों ने याद शुरू किया। उन्हों को देखते दूसरे धर्मवाले भी अपने धर्मस्थापक को याद करने लग पड़ते हैं। बाप भी धर्मस्थापन करने वाला है। परनतु मनुष्यों ने बाप को भूल श्री कृष्न का नाम डाल दिया है। लक्ष्मी नारायन के धर्म का उन्हें पता नहीं है. याद तो न लक्ष्मी नारायन को न शुरी कृष्ण को करना है. याद एक बाप को करना है, जो आदि सनातर देवी देटा धर्म की स्थापना कर रहे हैं. फिर जब ये भक्ती मार्गमी शिव की पूजा करने लगते हैं, तो समझते हैं गीता का भगवान श्री कृष्ण है, उनको याद करते हैं, उनों को देख वे भी अपने धर्म स्थापक को याद करते हैं, ये भूल चाते हैं कि ये तेवता धर्म भगवान ने स्थापन किया ह हम लिख सकते हैं कि गीता का सर्मोनाइजर श्री कृष्ण नहीं, शिव बाबा है, वे है निराकार, ये वंडरफुल बात हुई ना, किसी के पास भी शिव बाबा का परिचे नहीं है, वे स्टार है, सब जगे शिव के मंदिर हैं, तो वे समझते हैं कि इतना बड़ा है, अख जहां आत्माई रहती हैं, आत्मा का रूप बरोबर स्टार मिसल है, परंपिता परमात्मा भी स्टार है, परंतु वे नॉलिजफुल बीज रूप होने कारण उनमें ताकत है, आत्माओं का पिता यानि बीज परमात्मा को कहेंगे, है वह निराकार, मनुष्य को तो ओशन लव कहना सकें, इसलिए समझाने वाले बच्चों में अथोरडी चाहिए, जिनकी पुद्धी विशाल हो, तुम सब में मुख्य है मम्मा, बंदे मात्रम भी काया हुआ है, कन्याओं द्वारा बांड बरवाई, अधर कन्या, कुबारी कन्या का रास कहां है नहीं, सिर्फ मं दिर से ही सिद्ध होता है, जगदंबा भी बरोबर है, परन्तु पेचानते नहीं कि वे कौन है, बाप कहते हैं, मैं ब्रम्मा मुख कमल द्वारा रचईता और रचना के आदी मध्य अंत का रास बताता हूं, ड्रामा में क्या है, ये मनुश्यों की बुद्धी में आना चा ये पेहत का ड्रामा है, इसके हम आक्टर हैं, तो ड्रामा के आदी मध्य अंत का रास बुद्धी में रहना चाहिए, जिनकी बुद्धी में ये रहता है, उन्हें बहुत नशा रहता है, सारा दिन शरीर निर्वाह किया, रात को बैठ स्मृती में लाओ, ये ड्रामा कैसे लगाता है, ये ही मन-मना भव है, परन्तु माया रात को भी बैठने नहीं देती है, एक्टर्स की बुद्धी में तो ड्रामा का राज रहना चाहिए ना, परन्तु है बड़ा मुश्किल, कहा ना कहा फस पढ़ते हैं, तो बाबा बुद्धी का ताला बंद कर देते हैं, ब ये पढ़ाई है, परन्तु बाहर जाने से भूल जाते हैं, फिर अपनी मत पर चल पढ़ते हैं, बाब कहते हैं, मीठे बच्चे, श्रीमत पर चलने में ही तुम्हारा कल्यान है, यह है पतित दुनिया, विकार को पॉईजन कहा जाता है, जिसका सन्यासी लोग सन्यास करते ह ये रावन राज्य शुरू ही होता है द्वापर से, ये वेदशास्त्र आदी सब भक्ती मार्ग की सामगरी हैं, सर्विस के लिए बच्चों की पुद्धी चलनी चाहिए, श्रीमत पर चलें तो धार ना भी हो, बच्चे चानते हैं, बिनाश सामने खड़ा है, सब दुखी हो रड़ी मारेंगे, हे भगवान रहम करो, त्राही त्राही करते समय भगवान को याद करेंगे, पाटिशन के समय कितना याद करते थे, हे भगवान रहम करो, रक्षा करो, अब रक्षा क्या करेंगे, रक्षा करने वाले को ही जानते नहीं, तो रक्षा करेंगे कैसे, आप समझाते हैं, ऐसे ऐसे सर्विस करो, ये श्रीमत बाप की मिलती है, ऐसे बाप को पैचान नहीं सकते, ये भी कैसा वंडर है, कितनी समझने की बाते हैं, सारा दिन शिर्प बाबा की याद बुद्धी में रहे, ये भी उनका रत साथी ठेहराना, बाबा देखते हैं, बच्चे आज बहुत अच्छे निश्चे बुद्धी हैं, कल संशे बुद्धी बन जाते हैं, माया का तूफान लगने से अवस्ता गिरती है, तो बाबा इसमें क्या कर सकते हैं? तुम ग्यान में आए, सरेंडर हुए, तो तुम रस्टी ठेहरे, तुम क्यों फिक्र करते हो? सरेंडर किया है, फिर सर्विस भी करनी है, तो रिटर्न में मिलेका, अगर सरेंडर हुआ है, सर्विस नहीं करता, तो भी उनको खिलाना तो पड़े, तो उन पैसों से ही खाते अपना खत्म कर लेते हैं, सर्विस करते नहीं है, तुम्हें सर्विस करनी है मनुष्य को हीरे जैसा बनाने की, मुख्य बाबा की रुखानी सर्विस करनी है, जिससे मनुष्य उच बने, सर्विस नहीं करते, तो जाकर दास दासी बनेंगे, जो पढ़ाई अच्छी पढ़ते उनका मान भी उंचा होता है, जो नापास होंगे वे जाकर तास-तासी बनेंगे, बाबा कहते हैं बच्चे मुझे याद करो और वर्सा लो, बस ये मन-मनाभव अक्षर ही राइट है, उस्चन ओफ नॉलिज कहते हैं कि मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंग ऐसे श्री कृष्ण कहना सके, बाप ही कहते हैं मामेकम याद करो और वविश्य राज्यपद को याद करो, ये राज्योग है ना, इससे प्रुवरिती मार्ग सिध होता है, ये तुम ही समझा सकते हो, तुम्हारे में भी जो सर्वसिब तीके हैं, उन्हों को बुलाया चाता है, समझा चाता है, ये है, खोशियार हैंड है, बच्चों को योग-योग बनना है, श्रीमत पर अगर नहीं चलते, तो ना, बदनाम करते हैं, धोका देते हैं, तो फिर सजाएं खानी पड़ती हैं, ट्राबिनल भी बैठती हैं ना, अच्छा, मीठे-मीठे, सेकिल दे बच बच्चों प्रती, माठपिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिग, रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्टे, हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को दिल वर जान सिखवा प्रेम से, नमस्टे, नमस्टे, नमस्टे जी, गुड शुक्रिया बाबा शुक्रिया बेहत के बाब से बेहत का वर्सा मिलता है। वही ऊंचते उंच निराकार परमपता परमात्मा है। वहे है बेहत का बाब और ये है हद का बाब और कोई 21 जन्मों का वर्सा नहीं देते हैं। ऐसा भी कोई बाप नहीं, जिससे अमर पद मिले, अमर लोख है सत्यू, यह है मृत्यू लोख, तो बाप का परिचे देने से समझेंगे, बाप से वर्सा मिलता है, जिसको दैवी स्वराज्य कहा जाता है, वे बाप ही देते हैं, वही पतित भावन काया चाता है, वे कहते हैं, अपने को आत्मा समझ, मुझ बाप को याद करो, तो पाप कट जाएंगे, पतित से पावन बन, पावन दुनिया में चलने लायक बन सकते हो, कल्प कल्प, बाप कहते हैं, मामेकम याद करो, याद की यात्रा से ही पवित्र बनना है, अभी पावन दुनिया आ रह पतित दुनिया विनाश होनी है, पहले पहले बाप का परिचे दे, पक्का कराना है, जब पक्का बाप को समझ जाएं, तब बाप से बर्सा मिले, इसमें माया भूलाती बहुत है, तुम कोशिश करते हो बाबा को याद करने की, फिर भूल जाते हो, श्री बाबा को याद करने पाप कटेंगे, मैं बाबा इनके द्वारा बताते हैं, बच्चे मुझे याद करो, फिर भी धंदे आदी में भूल जाते हैं, यह भूलना नहीं चाहिए, यही मिनत की पात है, पाप को याद करते करते कर्मातीत अवस्था तक पहुंचना है, करमातीत अवस्ता वाले को कहा जाता है फरिष्टा तो ये पक्का याद करो कैसे किसको समझाएं पक्का निश्चे भी हो कि हम भाईयों को यानि आत्माओं को समझाते हैं सबको बाप का पैगाम देना है कई कहते हैं बाबा पास चलो दीदार करूं परंतु इसमें दीदार आदी की तो बात ही नहीं है भगवान आकर सिखलाते हैं और मुख से कहते हैं तुम मुझ अपने निराकार बाप को याद करो याद करने से सब पाप कर्ट जाते हैं कहां भी धंदे आदी में बैठे घड़ी-घड़ी बाप को याद करना है विन करेंगे, याद नहीं करेंगे, तो माक्स कम हो जाएंगे, ये पढ़ाई है ही मनुष्य से देवताब बनने की, जो एक बाप ही पढ़ाते हैं, तुम्हें चक्रवर्ती राजा बनना है, तो 84 जन्मों को, यानि चक्र को भी याद करना है, करमातीत अवस्ता तक पहुंचन के लिए मेनत करनी है, वे अंत में होनी है, अंत कोई भी समय आ सकती है, इसलिए पूरुशार्थ लगातार करना है, नित्य तुम्हारा पूरुशार्थ चलता रहे, लौकिक पाप, तुम्हें ऐसे नहीं कहेंगे, कि देह के सभी संबंद छोड़, अपने को आत्मा समझो, शरीर का भान छोड़, मुझे याद करो, तो पाप कटेंगे, यह तो बेहत का पाप ही कहते हैं, बच्चे, मुझ एक की याद में रहो, तो सब पाप कट जाएंगे, तुम सतुप्रधान बन जाएंगे, यह धन्दा तो खुशी से करना चाहिए ना, उजन काते समय भी चलता रहे, तो अच्छा है, तुम्हारा ही कल्यान है, अपने को देखना है, बाबा को कितना समय याद करता हूँ, आच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती, याद प्यार और गुड नाइट, ओम शांती, हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को पहरना के लिए मुख्य सार, पहला पॉइंट, मनुष्यों को हीरे जैसा बनाने की रुहानी सर्विस करनी है, कभी भी संशे बुद्धी बन पढ़ाई को नहीं छोड़ना है, ट्रस्टी होकर रहना है, दूसरा पॉइंट, शरीर निर्वा अर्थ कर्म करते भी बाब को या अपनी मत नहीं चलानी है, वर्दान, मंसा और वाचा की शक्ती को यथार्थ और समर्थ रूप से कारे में लगाने वाले तीवर पूरुशार्थी भव, तीवर पूरुशार्थी अर्थात, फर्स डिविशन में आने वाले बच्चे, संकल्प शक्ती और वानी की शक्ती को यथार्थ और समर्थ डीती से कार्य में लगाते हैं वे इसमें लूस नहीं होते उन्हें ये स्लोगन सदा याद रहता कि कम बोलो, धीरे बोलो और मदूर बोलो उनका हर बोल योग-युक्त, युक्ति-युक्त होता वे आवश्यक बोल ही बोलते व्यर्थ बोल, विस्तार के बोल बोलकर अपनी एनरजी समाप्त नहीं करते बे सदा एकांत प्रिये रहते हैं स्लोगन संपूर्ण नश्टो मोहा वह है जो मेरे पन के अधिकार का भी त्याग कर दे मातेश्वरी जी के मधूर महावाक्य मन के अशान्ती का कारण है कर्मबंधन और शान्ती का आधार है कर्मा तीत वास्तव में हर एक मनुष्य की ये चाहना अवर्शे रहती है कि हमको मन की शान्ती प्राप्त हो जावे इसलिए अनेक प्रयत्र करते आई हैं मगर मन को शान्ती अब तक प्राप्त नहीं हुई इसका यथार्थ कारण क्या है अब पहले तो ये सोच चलना सरूरी है कि मन के अशान्ती की पहली चड़ क्या है मन की अशान्ती का मुख्य कारण है कर्म बंदन में फसना जब तक मनुष्य इन पांच विकारों के कर्म बंदन से नहीं चूटे हैं तब तक मनुष्य और शांती से शूट नहीं सकते। जब कर्मबंधन तूट जाता है तब मन की शांती अर्थाव जीवन मुप्ति को प्राप्त कर सकते हैं। अब सोच करना है ये कर्मबंधन तूटे कैसे और उसे छुटकारा देने वाला कौन है। ये तो हम जानते हैं कोई भी मनुष्य आत्मा किसी भी मनुष्य आत्मा को चुटकारा दे नहीं सकती। ये है कर्मबंधन का हिसाब किताब तोड़ने वाला सिर्फ एक परमात्मा है। वही आकर इस ज्ञान योगबल से कर्मबंधन से छुड़ाते हैं। इसलिए ही परमात्मा को सुखदाता कहा जाता है। जब तत पहले ये ज्ञान नहीं है कि मैं आत्मा हूँ। असल में मैं किसकी संतान हूँ। मेरा असली गुण क्या है। जब तत ये बुद्धी में आ जाए तब ही कर्मबंधन तूटें। अब ये नॉलेज हमें परमात्मा द्वारा ही प्राप्त होती है। गोया परमात्मा द्वारा ही कर्मबंधन तूटते हैं। अच्छा, ओ शांती।